सब्सक्राइब कीजिए Lakhaipurtv चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए नई अपडेट पाने के लिए। हेलो दोस्तों, Lakhaipurtv में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं लखैपुरी और आज मैं बता रहा हूं हिमालया शिग्रु के फ़ायदे और इस्तेमाल के बारे में। हिमालया शिग्रु के इस्तेमाल से जॉइंट पेन, सूजन, कमर दर्द, साइटिका जैसे वात रोगों के अलावा Digestion की प्रॉब्लम में भी फ़ायदा होता है। तो आइए जानते हैं इसका कम्पोजीशन, फ़ायदे और इस्तेमाल की पूरी डिटेल। हिमालया शिग्रु एक नेचुरल हर्बल प्रोडक्ट है। इसके कम्पोजीशन की बात करें तो इसमें शिग्रु का कंसंट्रेशन होता है हर कैप्सूल या टैबलेट में ढाई सौ एम जी। शिग्रु एक तरह का पेड़ होता है जिसे sahjan, moringa, drumstick, मुनगा जैसे कई नामों से जाना जाता है। इसके फल को सब्जी के रूप में इस्तेमाल किया जाता है जिसे drumstick कहा जाता है। इसे आप सभी लोग जानते ही होंगे। शिग्रु या sahjan का ayurveda में बड़ा महत्व है। इसके गुणों के कारण यह विटामिन और मिनरल्स से भरपूर होता है। इसमें विटामिन ए, विटामिन सी के अलावा मैग्नीशियम, कैल्शियम, फास्फोरस, आयरन और कॉपर जैसे मिनरल्स पाए जाते हैं। इसकी जड़ की छाल के इस्तेमाल से साइटिका दूर करने का नुस्खा पहले ही बता चुका हूं, जिसे आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं। यहाँ हम बात कर रहे हैं हिमालया शिग्रु की, तो आइए जानते हैं हिमालया शिग्रु का गुण। यह एंटीऑक्सीडेंट, एंटी इन्फ्लेमेटरी यानी सूजन दूर करने वाला, एनाल्जेसिक यानी दर्द कम करने वाला, एंटीबैक्टीरियल, एंटीवायरल, एंटीकोलेरिक और पाचन ठीक करने वाले गुणों से भरपूर होता है। ayurveda अनुसार यह वातनाशक है। आइए अब जानते हैं हिमालया शिग्रु के फायदे। हिमालया शिग्रु के इस्तेमाल से जोड़ों का दर्द, सूजन, गठिया, अर्थराइटिस, कमर दर्द, साइटिका, जकड़न जैसे वात रोगों में फायदा होता है। नेचुरल विटामिन्स और मिनरल्स से भरपूर होता है, शरीर को पोषण देता है और रोग प्रतिरोधक क्षमता या इम्यूनिटी पावर को बढ़ाता है। कैल्शियम रिच होने से हड्डियों को मजबूत करता है। वात रोगों में इसका इस्तेमाल कर फायदा ले सकते हैं, पर कठिन रोगों में सिर्फ इसके भरोसे नहीं रह सकते, इसे सहायक औषधि के रूप में ले सकते हैं। हिमालया शिग्रु का डोज एक कैप्सूल या टैबलेट सुबह शाम खाना खाने के बाद पानी से लेना चाहिए। लॉन्ग टाइम तक यूज कर सकते हैं, किसी तरह का कोई साइड इफेक्ट या नुकसान नहीं होता है।
इसके 60 कैप्सूल या टैबलेट के पैक की कीमत एक सौ चालीस रुपये के करीब है। घर बैठे ऑनलाइन खरीदने के लिए वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जा सकते हैं। Lakhaipurtv असली ayurveda. जानकारी अच्छी लगी तो लाइक और शेयर कीजिए। कोई सवाल हो तो कमेंट कीजिए। आज की जानकारी को डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक कर पढ़ सकते हैं। अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन को ज़रूर दबाइए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय ayurveda.